हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग बेटा? तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं हमारी अंतिम युद्ध सीरीज में NCERT based diagram based questions from the chapter human reproduction. तो चलिए बिना लेके स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, देखिए आप लेबल डायग्राम है जो इंटर रिलेशनशिप शो करनी है आपको चारों एसेसरी डक्ट्स की ह्यूमन मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में। तो बेटा देखिए ये चार स्ट्रक्चर कौन सी होती हैं जो मिलकर मेल एसेसरी डक्ट बनाती हैं, आपको ये पता होना चाहिए। सबसे पहले vas deferens, epididymis, vas efferens and rete testis. ये चारों स्ट्रक्चर मिलके बच्चों क्या कहलाती हैं? Male accessory duct. तो डायग्राम में आपको इस तरह से इनको लेबल करना होगा चारों पार्ट्स को, और आपका काम हो गया, दो नंबर मिल गए आपको। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं थी इसमें। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। The diagram given below show a developmental stage of human embryo. तो आंसर करना है आपको ये इन क्वेश्चंस का कि आइडेंटिफाई करना है और नेम बताना है ह्यूमन एम्ब्रियोनिक स्टेज जो कि दिखाई गई है। ठीक है जी, तो ये तो हो गया बच्चों ब्लास्टोसिस्ट है, दिस इज ब्लास्टोसिस्ट या ब्लास्टुला स्टेज आप कह सकते हैं इसको। सेकेंडली ये पूछ रहा है exact location in the normal pregnancy of female. तो ब्लास्टोसिस्ट कहाँ जाके अटैच होता है? ये अटैच होता है यूट्राइन वॉल के साथ। तो बी का आंसर क्या करोगे आप? यूट्राइन वॉल, या इसको आप एंडोमेट्रियल वॉल भी कह सकते हैं। तो सेकंड या बी पार्ट का आंसर हो गया एंडोमेट्रियल वॉल या यूट्राइन वॉल। उसके बाद क्या पूछ रहा है? उसके बाद पूछ रहा है write one function of each of the two parts labelled X and Y. X, देखिए दो टाइप की सेल्स बनती हैं, आपको याद होगा। एक टाइप की सेल्स क्या होती हैं? आउटर जो सेल्स होती हैं उनको कहा जाता है बेटा बेटा ट्रोपोब्लास्ट। और ट्रोपोब्लास्ट की ट्रोपोब्लास्ट का फंक्शन क्या होता है? ये हेल्प करता है इम्प्लांटेशन में कि यूट्राइन वॉल के साथ अपने आप को अटैच कर ले ब्लास्टुला। ठीक है, और अंदर वाली सेल्स का ग्रुप क्या कहलाता है? This group is known as inner cell mass. और इनर सेल मास डिफरेंशिएशन में हेल्प करता है एम्ब्रियो के जो एक्टोमीजो और एंडोडर्म की फॉर्मेशन होती है। तो डिफरेंशिएशन ऑफ एम्ब्रियो या it get differentiated into embryo आप लिख सकते हैं। तो तीनों पार्ट के काम हो गए, तीनों पार्ट का आंसर हमने कर दिया, तो आपको मिलते हैं पूरे के पूरे तीन नंबर। ठीक, चलिए ये क्वेश्चन थर्ड हो गया। In which one of the following options आपको क्या करना है, does endocrine gland correctly, correct बताना है, match with its hormonal secretion and function. चलिए Sertoli cells secondary sexual character नहीं है, गलत हो गया। प्लेसेंटा इनिशियल इनिशिएट मिल्क नहीं, वो तो प्रोलैक्टिन होता है ना। लेडिग सेल्स एंड्रोजन, यस। चलिए एक और देख लेते हैं। ओवरी फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन नहीं, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? आंसर सी हो जाएगा। लेडिग सेल्स जो हैं वो एंड्रोजन सिक्रीट करती हैं जो कि स्पर्म प्रोडक्शन को इनिशिएट करती है। यहाँ पे प्लेसेंटा नहीं, यहाँ पे क्या होता है? प्रोलैक्टिन होता है बेटा वो, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। प्रोलैक सॉरी प्रोलैक्टेशन मैंने लिख दिया, प्रोलैक्टिन।
चलिए क्वेश्चन नंबर फोर, फोर्थ क्वेश्चन है, observe the diagram given below showing the menstrual cycle of normal human female, और बाकी आंसर्स आपको बताने हैं। चलिए क्या क्या है। What are the suitable technical terms use for the following? One to seven day, one to seven day को क्या कहा जाता है? चलिए अगर आप में से किसी को याद है तो फटाफट लिख के बताइए कमेंट सेक्शन में। पहला फेज क्या कहलाता है? मेंस्ट्रुअल फेज, जिसको हम ब्लीडिंग फेज भी कहते हैं, मेंस्ट्रुअल या bleeding phase. Eight to twelve days follicular, उसके बाद sixteen to twenty eight days luteal phase, thirteen to fifteen days ovulation phase या ओवुलेटरी फेज। चलिए ये चारों पार्ट हो गए। उसके बाद क्या पूछ रहा है? Explain the role of ovarian and pituitary hormones during the following time period. अच्छा, अब थोड़ा सा चीज़ों को चेंज कर दिया गया है। एट और ट्वेल्व डेज में देखिए दो हार्मोन्स होते हैं, दोनों का हम लेके चलते हैं एक साथ। एक तरफ है हमारे पास ओवेरियन हार्मोन, इधर मैं ओवेरियन हार्मोन का लिखता हूँ। तो एट टू ट्वेल्व डेज में ओवेरियन हार्मोन क्या करेगा, और उधर हम लिख देंगे पिट्यूटरी हार्मोन। ओके, तो ओवेरियन हार्मोन यहाँ पे क्या करेगा, एट टू ट्वेल्व डेज में फॉलिकुलर ग्रोथ करेगा। पहला एट टू ट्वेल्व डेज में फॉलिकुलर ग्रोथ होगी, जबकि जो पिट्यूटरी हार्मोन है वो ईस्ट्रोजन की सिक्रेशन करेगा, ईस्ट्रोजन सिक्रेट करेगा। ओवेरियन हार्मोन फिर थर्टीन टू फिफ्टीन डेज में क्या करेगा, thickening of endometrial wall, endometrial wall को थिक करेगा, ठीक है। और इधर ये क्या कर देगा, it causes rupture of Graafian follicle, rupture of Graafian follicle. Day sixteen to twenty eight पे ओवेरियन हार्मोन्स क्या करेंगे, maintenance of endometrial wall, endometrial wall को मेंटेन करने का काम कर देगा। और उसी टाइम पीरियड में जो पिट्यूटरी हार्मोन है वो प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन सिक्रेट करेगा फ्रॉम कॉर्पस ल्यूटियम, ठीक है। तो इस तरह से ये दोनों पार्ट आप कंप्लीट कर सकते हैं। ये जो यहाँ पे जो डेज है ना, ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं number of days in menstrual cycle, और यहाँ पे फोर्टीन डे पे ओव्यूलेशन होता है, ovulation occur at secondary oocyte stage, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप याद रखें, सेकेंडरी oocyte स्टेज पे ओव्यूलेशन होता है। ये फेजेस हैं, देखिए one to seven, eight to fifteen, sixteen to twenty eight. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आपको एक सेक्शनल व्यू बनाना है ह्यूमन ओवरी का, और उसी में सारे के सारे पार्ट्स को लेबल कर देना है, primary, secondary, tertiary follicle, Graafian follicle and corpus luteum, and name the gonadotropins and explain the role in oogenesis and. तो हम पहले पार्ट का आंसर यहाँ लिख देते हैं, उसके बाद डायग्राम पे जाएंगे। देखिए L H and F S H, luteinizing hormone and follicle stimulating hormone, दो हार्मोन होते हैं जो कि गोनाडोट्रोपिन्स हैं, और उनका रोल अगर हम बात करें तो इन दोनों का जो अमाउंट है, इन दोनों का जो लेवल है इंक्रीज हो जाता है ड्यूरिंग फॉलिकुलर फेज।
during follicular phase in females and it stimulate secretion of estrogen. Estrogen की सिक्रेशन बढ़ जाएगी, ठीक है बच्चों। और जब एस्ट्रोजन की सिक्रेशन बढ़ेगी तो जो ग्रेफियन फॉलिकल हैं एंड ग्रेफियन फॉलिकल्स उनकी मैचुरेशन की तरफ चला जाएगा। जो थर्टींथ डे है मेंस्ट्रुअल साइकिल का, जिसको हम एलएच सर्ज कहते हैं, during LH surge it induces rupture of Graafian follicle. जो ग्रेफियन फॉलिकल है उनका ब्रेकडाउन, उनका रप्चर हो जाएगा, जिससे ओवा एग सेल रिलीज होगी at secondary oocyte stage. Clear to everyone? तो ये पार्ट बी का आंसर हो गया। अब डायग्राम की तरफ चलते हैं। देखिए ये डायग्राम है, तो इसमें अलग अलग स्टेजेस आप देख पा रहे होंगे। आपकी एनसीईआरटी में ये बहुत अच्छे से दिया हुआ है डायग्राम। सबसे पहला जो होता है उसको हम प्राइमरी फॉलिकल कहते हैं, उसकी साइज बढ़ती है, उसके चारों तरफ ग्रेनुलोसा सेल्स आ जाती हैं, then it changes into secondary follicle. और जब फॉलिकुलर कैविटी अपीयर हो जाती है इसमें, जिसको हम एंट्रम कहते हैं, जब एंट्रम अपीयर हो जाता है then it is known as tertiary या थर्ड फॉलिकल। एंड फाइनली जब ये अपना पूरा शेप अटेन कर लेता है then it is known as mature और ग्रेफियन फॉलिकल। अब इसी ग्रेफियन फॉलिकल से फोर्टीन्थ डे पर रप्चरिंग हो जाएगी और ओवुलेशन होता है एट सेकेंडरी oocyte स्टेज, ठीक है। सेकेंडरी oocyte स्टेज पे ग्रेफियन फॉलिकल बन गया और उसके बाद ये डिजनरेट होना शुरू हो जाता है and it changes into corpus luteum. और जो लास्ट स्टेज होती है उसको कहते हैं कॉर्पस एल्बिकन्स, कॉर्पस एल्बिकन्स बन गया। तो ये डायग्रामेटिकली आपको दिखाना है and you will get full marks. इससे रिलेटेड बहुत बार देखो, मेनली दो टॉपिक से बहुत क्वेश्चन आए, आप अभी देखेंगे, मेंस्ट्रुअल साइकिल और ओवरी का सेक्शनल व्यू, इसमें बहुत बहुत बार क्वेश्चन आए। ये देखिए दोबारा से वही क्वेश्चन है, draw a sectional view of human ovary showing different stages of developing follicle, corpus luteum and ovulation. Same question है, सेम ही तो क्वेश्चन हो गया, उसमें सारे टाइप के फॉलिकल अलग अलग लिखे हुए थे, ठीक है। तो इसको दोबारा से रिपीट करने की जरूरत नहीं है, ऑलरेडी हम ये कर चुके हैं। Done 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 done. अगला क्वेश्चन क्या है रे सांभा? ओके, मैच्योर ह्यूमन स्पर्म का डायग्राम और तीन पार्ट लेबल करके आपको फंक्शंस लिखने हैं उनके। तो देखिए सबसे आगे का हिस्सा जो होता है उसको हेड कहते हैं, और हेड में भी जो टिप पोर्शन है वो हो जाता है एक्रोसोम। एक्रोसोम के जस्ट पीछे न्यूक्लियस, एंड यहाँ पे जो नेक रीजन है यहाँ पर दो सेंट्रियोल्स होते हैं, प्रॉक्सिमल एंड डिस्टल सेंट्रियोल। जरूरी नहीं है आप ये सारा बताएं, आपको सिर्फ तीन पार्ट बताने हैं, उनके फंक्शन बताने हैं, लेकिन ये पता होना चाहिए proximal and distal centriole. Proximal centriole क्या करता है? क्लीवेज में हेल्प करेगा, और डिस्टल सेंट्रियोल जो है वो ये स्पाइरल एक्सियल फिलामेंट बनाएगा जहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया लोकेटेड होंगे मिडिल पीस में। उसके बाद ये रीजन क्या कहलाता है, मिडिल पीस, यहाँ पे स्पाइरल होता है, इस स्पाइरल पे बहुत सारे माइटोकॉन्ड्रिया अरेंज होते हैं जो एनर्जी प्रोवाइड करते हैं फॉर स्पर्म मूवमेंट। और पीछे का ये सारा पार्ट क्या कहलाता है, tail region and covered with plasma membrane except last part. एक छोटा सा पीछे का हिस्सा है वहाँ पे कवरेज नहीं होती, अदरवाइज पूरे का पूरा पार्ट कवर्ड होता है। फंक्शंस की बात करें तो सबसे पहले जो एक्रोसोम है बच्चों, acrosome produces sperm lysin. Sperm lysin में मेन होता है हाइलोयूरिनिडेज, और वो क्या करता है, इट पेनेट्रेट और dissolve the egg cell membrane, जिससे कि स्पर्म की एंट्री हो सके। मिडिल पीस का आप आंसर बता सकते हैं। मिडिल पीस में क्या होते हैं, मिडिल पीस में माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं जो कि एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। और तीसरा आप लिख सकते हो tail region, tail region movement करता है, यह मूवमेंट के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। एक्रोसोम के सॉरी सेंट्रियोल के फंक्शन आप बता सकते हैं जो कि मैंने आपको बताया, एक क्लीवेज में हेल्प करेगा, एक एक्सियल फिलामेंट के फॉर्मेशन में हेल्प करता है। तो इस तरह से आप आंसर दे सकते हैं, बिल्कुल सिंपल है। Next question, yes, menstrual cycle in human females, बहुत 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है, आपको बड़े अच्छे से इसका आंसर करना है, फाइव मार्क्स में आता है mostly. And how scientific understanding of menstrual cycle of human female helps in help as a contraceptive measure. चलिए पहले पहला पार्ट बता देते हैं, उसके बाद दूसरे पार्ट की तरफ जाएंगे। देखिए वही सारी चीज़ें जो अभी थोड़ी देर पहले हमने सेक्शनल व्यू में देखी थी, उसको अब ग्राफिकल फॉर्म में दिखाया गया है। डेवलपिंग फॉलिकल्स हैं, इमेच्योर फॉलिकल हो गया, यहाँ पे ओवुलेशन हो गया, कॉर्पस ल्यूटियम की फॉर्मेशन है, रप्चर्ड कॉर्पस ल्यूटियम। चलिए तो मेंस्ट्रुअल साइकिल बेटा आपको पता है मेनली चार फेजेस में कंप्लीट होती हैं। पहला फेज जो है वो कहलाता है मेंस्ट्रुअल फेज, या जिसको हम ब्लीडिंग फेज भी कहते हैं। It takes three to five days in twenty eight days cycle, ठीक है। जो एल एच का प्रोडक्शन है from anterior lobe of pituitary gland, production of L H hormone, luteinizing hormone from anterior lobe of pituitary. चलिए मैं यहाँ से स्टार्ट करता हूँ। पहला phase production of L H from anterior pituitary gland reduce होता है ड्रास्टिकली। देखिए ड्रास्टिक रिडक्शन है, ये जो ब्लू वाली लाइन आपको दिख रही है, ब्लू वाली लाइन में रिडक्शन है, एलएच का लेवल बिल्कुल रिड्यूस हो जाता है, जिसकी वजह से जो कॉर्पस ल्यूटियम है वो डिग्रेड होना शुरू हो जाएगा। और जब कॉर्पस ल्यूटियम डिग्रेड होगा तो जो प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन है वो उसका लेवल भी धीरे धीरे कम होता चला जाएगा। तो दोनों हार्मोन डिक्रीज हो जाते हैं, कौन कौन सा, L H and progesterone during first phase of menstrual cycle, जिसको हम ब्लीडिंग फेज या मेंसेस फेज कहते हैं। तीन से पाँच दिन तक ये साइकिल होती है in twenty eight days cycle. Second phase is called follicular phase या प्रोलिफरेटिव फेज। अब इस फेज में क्या होगा कि सिक्स टू थर्टीन डेज मतलब, जस्ट ओवुलेशन से पहले तक ये साइकिल चलती है इन 28 डेज साइकिल। अब इसमें जो प्रोमिनेंट चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे कि जो एफएसएच की सिक्रेशन है वो स्टार्ट हो जाएगी फ्रॉम एंटीरियर पिट्यूटरी। वहाँ पे एलएच था, यहाँ पे एफएसएच होगा, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। ठीक है बच्चों, यहाँ तक कोई कंफ्यूजन है तो आप बताइए। अब जैसे ही एफएसएच का प्रोडक्शन होगा, ईस्ट्रोजन की प्रोडक्शन भी स्टार्ट हो जाएगी एंटीरियर लोब ऑफ पिट्यूटरी ग्लैंड से, और ये एंडोमेट्रियम के वॉल, ये जो एंडोमेट्रियल वॉल है इसको थिक करना शुरू कर देगा, thickening of endometrial wall maintain करना शुरू कर देता है इसको। तो दो फेजेस कंप्लीट हो गए। उसके बाद थर्ड फेज तो क्या कहलाता है, ओवुलेटरी फेज। ये एक ही दिन का होता है कि जब एलएच और एफएसएच थर्टीन डे पे एलएच पीक पे पहुंच गया, जिसको एलएच सर्ज कह देते हैं, और जैसे ही एलएच सर्ज हो जाएगा ऑन फोर्टीन डे ओवुलेशन अकर, तो third phase is called ovulatory phase. Third phase is called ovulatory phase, जहां पे सेकंड oocyte स्टेज पर एग सेल रिलीज हो जाएगी, ओवा या एग सेल रिलीज हो जाती है। तो यही क्वेश्चन फिर से आया हुआ है देखिए। और फोर्थ फेज की अगर हम बात करते हैं, then it is known as luteal और सिक्रेटरी फेज। अब ये सबसे बड़ा पार्ट होता है, बड़ा सबसे लंबा फेज होता है कि जो बाकी के फोर्टीन डेज बच गए, fifteen to eight twenty eight days जो है, ट्वेंटी एट डेज के मेंस्ट्रुअल साइकिल में वो होता है। जो एंटीरियर लोब पिट्यूटरी की सिक्रीट कर रही थी ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, अब एलएच की वजह से क्या हो गया, LH cause ovulation on fourteen day. जो बाकी सेल्स हैं फॉलिकल की वो क्या करेंगी, कॉर्पस ल्यूटियम सिक्रीट करेंगी या कॉर्पस ल्यूटियम की फॉर्मेशन करेंगी, and then this corpus luteum produce progesterone hormone. यहाँ पे प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन सिक्रीट हो जाएगा, प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन प्रोड्यूस हो जाएगा, which is responsible for stimulation of uterine gland and produce mucus, watery mucus produce कर देता है ये, उसकी सिक्रेशन के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है ये। Drastic increase in endometrial thickening, ये प्रोजेस्ट्रोन एंडोमेट्रियम की थिकनिंग के लिए भी रेस्पॉन्सिबल है। एंडोमेट्रियल वॉल जो है उसकी वॉल, उसकी थिकनिंग के लिए भी ये रेस्पॉन्सिबल होता है। अब ये क्यों जरूरी होता है, थिकेंड एंडोमेट्रियम क्यों जरूरी है, जिससे कि ओवुलेशन प्रॉपर हो सके, ठीक है ना बच्चों। अगर फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, if there is no fertilization then the corpus luteum degenerate. अब जैसे ही डिजनरेट हो जाएगा तो एंडोमेट्रियल वॉल को क्योंकि ये मेंटेन कर रहा था, ये भी डिजनरेट हो जाएगी, ये डिजनरेट हो जाएगी, तो वो मेंस्ट्रुअल फ्लो की फॉर्म में वजाइनल ओपनिंग के थ्रू बाहर निकलने लगेगी, which starting of again menstrual phase या ब्लीडिंग फेज फिर से स्टार्ट हो जाता है। तो ये एक समरी है, आप देख सकते हो। दो ओवेरियन हार्मोन है, ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रोन, और दो पिट्यूटरी हार्मोन है, एलएच और एफएसएच। उनका जो लेवल है वो मेंटेन करता है मेंस्ट्रुअल साइकिल को। एलएच सर्ज थर्टीन डे पे होगा और ओवुलेशन फोर्टीन डे पे होगा मेंस्ट्रुअल साइकिल में, ट्वेंटी एट डेज की साइकिल में। कॉर्पस ल्यूटियम एंडोमेट्रियल वॉल को मेंटेन करने का काम करेगा by production of progesterone hormone.
होप चीज़ें आपको समझ आई होंगी। अब देखिए उसके बाद एक क्वेश्चन इसका सेकंड पार्ट आता है, ये क्या कह रहा है कि how the scientific understanding of menstrual cycle help as contraceptive measure. सीधी सी बात है कि अगर हमें पता है, कपल्स को पता है हाउ मेंस्ट्रुअल साइकिल ऑपरेट्स, तो ये उनको पता चल जाता है कि फोर्टीन डे पे ओवुलेशन होगा, थर्टीन डे पे एलएच का सर्ज होगा, तो chances of fertilization are very high. So अगर टेन टू सेवनटीन डेज जो मेंस्ट्रुअल साइकिल के हैं उसमें अगर सेक्सुअल इंटरकोर्स एब्सटेन किया जाए, कोइटस एब्सटेन किया जाए, तो प्रेगनेंसी के चांसेस हाईली रिड्यूस हो जाएंगे या प्रिवेंट किए जा सकते हैं, है ना। तो ये उनको बहुत हेल्प कर सकता है। ये देखिए फिर से वही क्वेश्चन है, explain the phases of menstrual cycle in human female, level of ovarian and pituitary hormone during this phase. Already मैंने बता दिया आपको, ओवेरियन हार्मोन्स एलएच और सॉरी एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रोन और पिट्यूटरी हार्मोन एलएच और एफएसएच, एलएच एफएसएच पिट्यूटरी के हो गए और वो दोनों एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रोन ओवेरियन हार्मोन हो गए। प्रोजेस्ट्रोन का लेवल कब ज़्यादा होता है? लास्ट फेज कौन सा था? लास्ट फेज क्या होता है? ल्यूटियल फेज। ल्यूटियल फेज पे इसका लेवल ज़्यादा होता है, तभी तो ये कॉर्पस ल्यूटियम को मेंटेन करता है, एंडोमेट्रियल वॉल को मेंटेन करता है। और इन हार्मोन्स का लेवल एलएच पीक पे कब होगा? फॉलिकुलर फेज में। एलएच सर्ज होता है थर्टीन डे पे। एफएसएच का सिक्रेशन, एफएसएच का जो लेवल है वो ओवुलेटरी फेज पे बढ़ जाता है और फॉलिकुलर फेज पे ज़्यादा होता है। Why follicular phase in menstrual cycle also referred as proliferation phase? Follicular phase को प्रोलिफरेटिव फेज क्यों कहते हैं? क्योंकि बेटा ड्यूरिंग दिस फेज जो ग्रेफियन फॉलिकल्स हैं उनका मैचुरेशन होना स्टार्ट हो जाता है, वो मैचुरेशन फॉर्म में चले जाते हैं। And explain the event at that occur in Graafian follicle at the time of ovulation and thereafter. Graafian follicle में क्या चेंजेस होंगे? ओवुलेशन के टाइम पर ग्राफियन फॉलिकल रप्चर हो जाता है, it ruptures and releases egg cell या ओवा। उसके बाद ये चेंज हो जाता है कॉर्पस ल्यूटियम में एंड फाइनली ये डीजनरेट करके कॉर्पस एल्बिकन्स बना देता है। तो ओवुलेशन के बाद सेकेंडरी स्टेज पर ग्राफियन फॉलिकल से एग सेल रिलीज होगी जिसको मैच्योर ग्राफियन फॉलिकल कहते हैं। Ruptured follicle changes into corpus luteum और धीरे धीरे वो डिजनरेट होकर कॉर्पस एल्बिकन में चेंज हो जाता है और डिसअपियर हो जाता है। Next question, role of pituitary and ovarian hormone. Already हम डिस्कस कर चुके हैं बेटा, कितनी बार आप डिस्कस करेंगे? Pituitary hormones LH and FSH, ovarian hormone oestrogen and progesterone. इसलिए मैं आपको कह रहा था ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन भी है और वैसे भी क्वेश्चन आते हैं। एल एच एच एफ एस एच, जब एफ एस एच का लेवल हाई होगा तो क्या होता है? फॉलिकुलर ग्रोथ होगी, फॉलिकल्स मैचुरेशन होगी, ठीक है। एल एच सर्ज जब होगा, एल एच का लेवल ज़्यादा होगा तो क्या होगा? ओवुलेशन होगा। एस्ट्रोजन का लेवल जब ज़्यादा होता है तो <clears throat> ये रिपेयर करता है एंडोमेट्रियल वॉल को, सॉरी प्रोजेस्ट्रोन। तो इस तरह से आप इनके ओवेरियन हार्मोन के, पिट्यूटरी हार्मोन के फंक्शन को भी डिस्क्राइब कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Where does fertilization occurs in human females, और सारे इवेंट्स बता रहे हैं। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा गया क्वेश्चन है। देखिए जैसे ही फर्टिलाइजेशन हुआ, इसको डे जीरो माना गया और इससे जाइगोट की फॉर्मेशन होगी। तो फर्टिलाइजेशन कहाँ होता है सबसे पहले तो ये पूछा गया है। Fertilization occurs in this region, ampulla isthmus region of fallopian tube, ampulla isthmus region of fallopian tube fertilization occurs. Events क्या होंगे? जाइगोट फॉर्मेशन होगी फर्टिलाइजेशन के बाद फर्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स, उसके बाद क्लीवेज स्टार्ट हो जाता है, two cell stage, four cell stage, उसके बाद बन जाता है थर्ड डे पे, क्या कहते हैं उसको, मोरुला की फॉर्मेशन हो जाती है फोर्थ डे पे, इसको हम एट सेल स्टेज भी कहते हैं। ब्लास्टुला बन जाता है sixteen cell stage, and at this blastula stages it attaches itself to endometrial wall. Endometrium की वॉल के साथ ये अपने आप को अटैच कर लेता है, and this is known as implantation. और इम्प्लांटेशन के बाद नेक्स्ट नाइन मंथ तक, जिसको हम कहते हैं जेस्टेशन पीरियड, इस जेस्टेशन पीरियड में ये अपने आप को यहीं पे अटैच रख के अपनी ग्रोथ और डेवलपमेंट पूरी करता है फीटस फॉर्म में। तो ये सारे चेंजेस होते हैं फैलोपियन ट्यूब में या फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में। ओके, वही डायग्राम जो मैं आपको बता रहा था। देखिए primary follicle, secondary follicle, tertiary follicle, mature Graafian follicle, corpus luteum, sorry ovulation हो गया यहाँ पर, कॉर्पस ल्यूटियम की फॉर्मेशन हो गई, उसके बाद कॉर्पस एल्बिकन बन गया। अब क्या पूछना चाह रहे हैं, identify the figure that illustrate corpus luteum, ये हो गया corpus luteum, and name the pituitary hormone. Corpus luteum produces progesterone hormone. Progesterone hormone क्या करता है, मेंटेन करता है एंडोमेट्रियल वॉल को या एंडोमेट्रियम को। चलिए उसके बाद second phase, specify the endocrine function of corpus luteum, ठीक है, यूट्रस के वॉल को थिक करने का काम करता है। Difference between D and E, D and E ये टर्सरी फॉलिकल है, मैच्योर ग्राफियन फॉलिकल है। एंड डायग्राम बनाना है आपको ग्राफियन फॉलिकल का। ग्राफियन फॉलिकल के अगर हम डायग्राम की बात करें बच्चों, तो ये ग्राफियन फॉलिकल हो गया, जिसको हम मैच्योर ग्राफियन फॉलिकल भी कह सकते हैं, ठीक है। तो मैच्योर ग्राफियन फॉलिकल में क्या क्या पार्ट होते हैं, देखिए आउटर पार्ट में क्या होता है, इनर पार्ट में क्या होता है, इस कैविटी को क्या कहते हैं, दो लेयर्स मेनली होती है, कोरोना रेडिएटा होता है और ये स्टॉक लाइक जो स्ट्रक्चर बनती है जिसको क्यूमुलस ओफरस कहते हैं, और ये बाकी सारा पार्ट क्या बच गया, एंट्रम कहलाता है, है ना। ये सारी स्ट्रक्चर्स क्या कहलाती है, ये सारी स्ट्रक्चर मिलकर क्या बनाती हैं, ग्राफियन फॉलिकल। अब अलग अलग स्टेजेस पे ग्राफियन फॉलिकल में अलग अलग व्हाट यू से लेयर्स प्रेजेंट होती हैं, उनकी थिकनिंग होती चली जाती है। तो उसी के बेसिस पर हम देखेंगे तो सबसे पहले जो होता है उसको हम प्राइमरी फॉलिकल कहते हैं। प्राइमरी फॉलिकल में ये ग्रेनुलोसा सेल्स डेवलप हो जाती हैं and it changes into secondary follicle. Secondary follicle का स्ट्रक्चर और थोड़ा सा बढ़ जाएगा, उसकी थिकनिंग बढ़ जाएगी, कुछ और सेल्स ऐड हो जाती हैं, then it is known as tertiary follicle. And finally यहाँ पर एक कैविटी अपीयर हो जाती है जिसको फॉलिकुलर कैविटी कहते हैं या एंट्रम कहते हैं। यहाँ पे लिक्विड भरा होता है, लिक्विड फॉलिकुलाई भी कहा जाता है इसको। तो हर ओवरी में यंग एडल्ट फीमेल में साठ से अस्सी हज़ार, sixty two eighty thousand follicles present होते हैं, ठीक है ना। लेकिन प्यूबर्टी तक आते आते ये बहुत सारे डिजनरेट हो जाते हैं and this stage is known as follicular atresia. Follicular atresia की वजह से बहुत सारे डिजनरेट हो जाते हैं। चलिए, तो ये डायग्राम होता है मैच्योर ग्राफियन फॉलिकल का। कोई कंफ्यूजन है? अब इन फॉलिकल का काम क्या होता है आप सोच के बताइए। फॉलिकल से क्या है, दे रिलीज oocyte, oocyte को रिलीज कर दिया, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। इसके अलावा ये हार्मोन्स भी प्रोड्यूस करते हैं। जब ये मैच, इनकी मैचुरेशन होती रहती है तो फॉलिकुलर सेल्स प्रोड्यूस करती हैं ईस्ट्रोजन हार्मोन, और ओवुलेशन के बाद ये फॉलिकल चेंज हो जाते हैं, कॉर्पस ल्यूटियम बना देते हैं, या जिसको येलो बॉडी भी कहा जाता है ल्यूटीन की वजह से, कॉर्पस ल्यूटियम, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्लेसेंटा का क्वेश्चन है। प्लेसेंटा क्या है, फंक्शन क्या है प्लेसेंटा का? तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए प्लेसेंटा होता क्या है बच्चों। ये इंटीमेट कनेक्शन है किस किस के बीच में, कनेक्शन है between fetus and uterine wall of mother. Intimate connection कि ये जो फीटस है और जो यूट्रस वॉल है, यूट्राइन वॉल है मदर की, उसके बीच में, उसके बीच का कनेक्शन है। अब ये क्या करता है, यहाँ पे बहुत सारी ये फिंगर लाइक स्ट्रक्चर्स आपको दिख रही हैं जिनको प्लेसेंटल विलाई या कोरियोनिक विलाई कहते हैं। ये कोरियोन के आउटर सरफेस से डेवलप होती हैं और ये विलाई पेनेट्रेट करती हैं यूट्राइन वॉल को, और इसकी वजह से क्या बनता है, जो स्ट्रक्चर बनता है उसको क्या कहा जाता है, प्लेसेंटा कहा जाता है। अब इससे ये प्लेसेंटा क्या करता है, ये प्लेसेंटा को मिलेगा इसे, ये प्लेसेंटा एम्ब्रियो को प्रोवाइड करेगा न्यूट्रिशन, ये इसको प्रोवाइड करेगा, अ, रेस्पिरेटरी गैसेस, जो एक्सक्रीटरी वेस्ट है उसका रिमूवल होगा यहीं से, तो वेस्ट रिमूवल गैसेस का मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है, ठीक है ना। तो ये सारे फंक्शन कौन परफॉर्म करता है, प्लेसेंटा परफॉर्म करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फिल इन द ब्लैंक, तो ये ब्लैंक फिल करना है आपको और बताना है क्या क्या है, रेटेड टेस्टिस के बाद क्या आता है और आगे के स्ट्रक्चर्स के बारे में आपको बताना है। तो रेटेड टेस्टिस के बाद आता है वैस इफरेंशिया या वैस इफरेंस, ठीक है। उसके बाद एपिडिडाइमिस आ जाएगा, एपिडिडाइमिस के बाद क्या आता है, अगला part that is vas efferens हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये सारे पार्ट्स लेबल कर देने हैं। यहाँ तक कोई कंफ्यूजन है बच्चों, किसी को कोई डाउट है प्लीज़ आप बताइए मुझे। यहाँ पे वैस डिफरेंस कर दीजिए, उसके बाद आ जाएगा यूरेथ्रा।
अगला बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक इस बार के लिए है oogenesis and spermatogenesis. Oogenesis and spermatogenesis बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके अलावा hormonal regulation of spermatogenesis and oogenesis, दोनों का कंपैरिजन आप याद रखिए, उसके मेजर डिफरेंसेस मैं आपको बता देता हूँ। स्पर्मेटोजेनेसिस सीधी सी बात है, टेस्टिस में होती है तो मेल्स में होगा, जबकि oogenesis occurs in females ovary. Spermatogonia A और बी दो टाइप के स्पर्मेटोगोनिया प्रोड्यूस होते हैं। स्पर्मेटोगोनिया बी जो है they changes into primary spermatocyte, यहाँ पे ओगोनिया से प्राइमरी oocyte की फॉर्मेशन हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे कोई पोलर बॉडीज नहीं बनती, जबकि oogenesis के टाइम पे दो पोलर बॉडीज की फॉर्मेशन होती है जो कि डिजनरेट हो जाती है। एक स्पर्मेटोगोनिया से चार स्पर्मेटोजोआ की फॉर्मेशन होती है स्पर्मेटोजेनेसिस के टाइम पे, लेकिन oogenesis में एक ओगोनियम से सिर्फ एक ओवम की फॉर्मेशन होगी। स्पर्म्स स्मॉलर होते हैं लेकिन मोटाइल होते हैं, एग सेल लार्जर होगी लेकिन नॉन मोटाइल होगी। तो ये बेसिक डिफरेंसेस हैं स्पर्मेटोजेनेसिस और oogenesis के। डायग्रामेटिकली भी आप शो कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए प्राइमरी oocyte स्टेज पर <clears throat> और प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट स्टेज पे सेल्स होती हैं डिप्लॉइड, लेकिन सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट स्टेज के बाद सेकंड फर्स्ट मियोटिक डिवीजन के बाद ये सारी की सारी हो जाती हैं हैप्लोइड। स्पर्मेटिड से स्पर्मेटोजोआ की फॉर्मेशन स्पर्मेटिडोजेनेसिस। और एक और वर्ड होता है स्पर्मिएशन, एक नंबर में आएगा इस बार वन मार्क में, release of sperms from seminiferous tubules, that is known as spermiation, याद रहेगा आपको। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके अलावा एलएस और टीएस ऑफ टेस्टिस, जहाँ पे अलग अलग स्टेजेस आपको दिखानी होती हैं। जर्मिनल एपिथेलियम आउटर लेयर हो जाती है, यहाँ पे दो टाइप की सेल्स होंगी, लेडिक सेल्स जो लार्ज मास है और उसके बीच बीच में सर्टोली सेल्स होती हैं। तो सबसे पहले स्पर्मेटोगोनिया, उसके बाद प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट, ये डिप्लॉइड सेल्स होती हैं, उसके बाद secondary spermatocyte haploid cell and spermatids haploid cells होती है। बहुत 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 इंपॉर्टेंट डायग्राम है, इस बार आपको ध्यान रखना है। Then male and female reproductive system, उसके parts, male reproductive system sorry female reproductive system में आ, सारे इवेंट्स बताने होते हैं, फर्टिलाइजेशन से लेकर और इंप्लांटेशन तक, वो इंपॉर्टेंट डायग्राम ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। एंड मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के पार्ट्स, उनके फंक्शंस, हो चीज़ें आपको समझ आई होंगी। अगर आप कोई भी कंफ्यूजन में हैं तो आप BioNEETi पर कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। उसके अलावा आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको पी वाई क्यूज़ मिल जाएंगे, सैंपल पेपर्स मिल जाएंगे। और अंतिम अंतिम युद्ध में तो हम सारी चीज़ें बता ही रहे हैं, वन शॉट हो, चाहे आपके पी वाई क्यूज़ हैं, चाहे वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, डायग्राम बेस्ड क्वेश्चंस हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके लाइक शेयर कर दीजिए। Till then keep studying, good luck.